नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है आपके अपने चैनल द क्रिप्टो बीच पर। आज हम लोग बात करने वाले हैं क्रिप्टो करेंसी में काफ़ी सारी अपडेट आई हैं, जैसे कि BINANCE के रिलेटेड और BINANCE के और भारत सरकार के बीच क्या बातचीत चल रही है, इसके बारे में भी हम लोग बात करने वाले हैं। BINANCE भी काफ़ी अपनी तरफ से प्रयासरत है इस चीज़ के लिए कि उसके एक्सचेंज की जो सर्विसेज INDIA में रुकी हुई हैं, अलग-अलग यूआरएल के को रोका गया है, प्लस उनके एप्पल स्टोर और प्ले स्टोर से उनकी सर्विसेज को रोक दिया गया है। उन सारी चीज़ों को चालू कराने के लिए वो भारत सरकार से वो लोग लगातार बातचीत कर रहे हैं। उसके बारे में भी इस वीडियो में मैं आप लोगों को आगे बताने वाला हूं। उसके पहले हम लोग एक बार देख लेते हैं कि क्रिप्टो मार्केट में 24 आवर्स में क्या-क्या अपडेट हुई हैं, कौन से क्रिप्टो करेंसीज जो हैं टॉप पे चल रहे हैं, कौन से डाउन हो गए हैं। दोस्तों सबसे पहले आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं रिसेंटली एडेड टोकन्स में दिखा रहा है डायमेंशन, हीरोज ऑफ माविया, डॉगिन फायर। उसके अलावा है यहाँ पे तीन और टोकन है जो रिसेंटली मार्केट में ऐड हुए हैं। उसमें है वेब थ्री वॉर है, अवतार है और डॉग फॉर्क है। ये टोकन जो है रिसेंटली मार्केट में ऐड हुए हैं और ये ट्रेंड कर रहे हैं। उसके अलावा दोस्तों हम लोग यहाँ पे देखते हैं, ये देखिए यहाँ पे हम लोग देखते हैं रिसेंटली एडेड टोकन। उसके अलावा मोस्ट ट्रेंडिंग टोकन जो है पिछले 24 आवर्स के कॉइन मार्केट कैप के डेटा के हिसाब से, उसमें डायमेंशन जो है नंबर वन पे बना हुआ है। मैंने कल की वीडियो में आपको बताया था लगभग साढ़े पाँच से छः डॉलर का प्राइस था, आज इसका प्राइस जो है सेवन पॉइंट फाइव डॉलर हो चुका है। यानी कि ये इसकी सेवन डेज की जो ग्रोथ है वो 88% हो चुकी है। यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं एक बड़ा सर्ज देखने को मिल रहा है इसके प्राइस में, इसके ग्रोथ में। डायमेंशन का प्राइस जो है 24 घंटे में 27% अप हो चुका है। कल के प्राइस में और आपके प्राइस आज के प्राइस में लगभग 1.5 डॉलर का ग्रोथ देखने को मिल रहा है। तो इससे पता चल रहा है कि ये टोकन जो है स्ट्रॉन्ग टोकन है और ये एयर ड्रॉप के बावजूद भी इसकी क्रेडिबिलिटी अपनी बनी हुई है, इसके प्राइस में फॉल देखने को नहीं मिल रहा है। उसके अलावा दोस्तों जो नंबर टू पे टोकन चल रहा है वो है माविया, जो मैंने आपको कल भी बताया था कि हीरोज ऑफ माविया एक ये गेमिंग प्लेटफॉर्म है, ये उसका अप-, अपना टोकन है, ये आप लोग देख सकते हैं। ये और भी ऑलरेडी लगभग 2.5 डॉलर से 4.5 के अराउंड आ चुका है। इसके प्राइस में भी आपको एक अच्छा खासा सर्च देखने के लिए मिल रहा होगा। ये देखिए हीरोज ऑफ माविया, ये भी 20.6% अप है कल के और आज के 24 घंटे के कंपैरिजन में। उसके अलावा काफ़ी सारे ऐसे टोकन है, डॉगिन फायर है, मोनेरो भी अच्छा खासा ग्रोथ कर रहा है। बिटकॉइन जो है सबसे बड़ी न्यूज़ तो यही है मार्केट में कि बिटकॉइन ने 46,000 डॉलर को क्रॉस कर दिया है। कल के दिन में लगभग 4% का ग्रोथ देखने को मिला था बिटकॉइन में, और बिटकॉइन ने 45,000 का जो एक बैरियर था उसको ब्रेक कर दिया था कल। और यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं 46.087 डॉलर जो करंट प्राइस चल रहा है और 3.32% जो है ये ग्रोथ शो कर रहा है पिछले 24 आवर्स में।
और उसके अलावा जुपिटर तो एज इट इज चल रहा है, कस्पा है, सेलेस्टिया है, चैन जीपीटी है, स्पेस आईडी मैंने आपको कल भी बताया था कि काफ़ी अच्छी खासी ग्रोथ चल रही है स्पेस आईडी में, और ये कल के प्राइस को भी आज ऑलमोस्ट ट्वेंटी परसेंट अप कर चुका है। सोलाना भी अप हो चुका है, मंटा नेटवर्क चल रहा है, ये सारे जो है टॉप ट्रेंडिंग टोकन है। अब टॉप गेनर्स और टॉप लूजर्स में अगर हम लोग देखते हैं तो टॉप गेनर्स जो चल रहा है वो है बीटीटी यानी कि बिट टोरेंट। बिट टोरेंट न्यू जो है वो पिछले 24 आवर्स का टॉप गेनर्स की लिस्ट में 33.9% इसकी ग्रोथ है और इसके प्राइस में एक अच्छा खासा जंप देखने को मिल रहा है। 34% का जंप जो है बीटीटी के टोकन में देखने को मिल रहा है और काफ़ी टाइम से इसकी हाइप भी क्रिएट की जा रही थी मार्केट में इसके इन्वेस्टर्स के द्वारा प्लस इसके डेवलपर्स के द्वारा कि बीटीटी का जो फ्यूचर है बहुत स्ट्रांग है और उसको अलग अलग लेके प्रेडिक्शन की जा रही थी उसके प्राइस को लेकर। तो इस डायमेंशन आप लोगों को बताया मैंने। बीम टोकन जो है ये भी टॉप टेन ग्रोथ टोकन में है, ई कैश है, पाइथ नेटवर्क है, स्टैक्स है, फ्लो है, वेमिक्स, आकाश नेटवर्क यानी ए के टी, कस्पा, ऑडी, थोरचेन, बी एस बी, ये सारे जो हैं टॉप गेनर्स के टोकन है पिछले 24 आवर्स के। अब इसके अलावा दोस्तों आगे चलते हैं, थोड़ी सी बात कर लेते हैं हम लोग की पिछले 24 घंटे में क्रिप्टो में क्या बड़ी अपडेट आई है। तो उसमें सबसे पहली अपडेट हम लोग शुरू करते हैं कि Binance in talks with Indian government to resume operations in India. Binance ने जो है वो भारत सरकार से अपनी बातचीत जारी रखा हुआ है और क्योंकि वो भी चाहता है कि उसके जो क्रिप्टो ऑपरेशंस रुके हुए हैं इंडिया में, उसके जो यू आर एल्स ब्लॉक हैं, उसके जो एप्पल स्टोर और प्ले स्टोर से उसके जो ऐप को रिमूव कर दिया गया है, उसको वो ठीक करना चाहते हैं। देखिए अब उसमें पॉइंट क्या है कि Binance in currently talk with the Indian government to resume operation in India to restore Indian access to mobile application and website. तो जो भी इंडियन यूजर्स हैं वो मोबाइल और यूआरएल को यूज नहीं कर पा रहे हैं, तो उसके लिए वो लोग बातचीत में लगे हैं। However the Indian government rejected Binance request to resume operation due to PMLA compliance hurdles. देखिए इंडियन गवर्नमेंट ने उनकी फर्स्ट जो रिक्वेस्ट थी उसको तो रिजेक्ट कर दिया है कि हम बिना विदाउट पीएमएलए यानी कि प्रिवेंट आप एंटी मनी लॉन्ड्रिंग का जो अपना कंप्लायंस रूल्स है उसको फॉलो किए बिना आपको यहाँ पे नहीं चलने देंगे, आपको उस गाइडलाइन को फॉलो करना है, आप उसके कंप्लीट करके आइए, उसके बाद ही आप अपने एक्सचेंज को यहाँ पे रन कर पाएंगे। The world's largest crypto exchange Binance is in talks with Indian government and Indian publishing capture this development citing sources familiar with the matter. Per the report, Binance is willing to settle outstanding taxes accumulated as of January 22 when operation were halted. Binance इस चीज़ के लिए भी तैयार हो गया है कि जनवरी 12 तक जितने भी टैक्सेस और पेनल्टीज हमारे ऊपर हैं वो सब हम पे करने के लिए तैयार हैं। However, it noted that exchange is unprepared to adhere to Prevention of Money Laundering Act. लेकिन ये भी नोटिस किया गया कि अभी तक ये prevention of money laundering act की गाइडलाइंस को फॉलो करने के लिए अभी तक कोई प्रिपरेशन बाइनेंस ने नहीं की हुई है।
In particular Binance sources reportedly stated that exchange requires time to establish the necessary procedure to comply with the PMLA and Financial Intelligence Unit. इनका कहना है कि हमारे एक जो से प्रोसेस है उसको रिज्यूम किया जाए, हमारे एक्सचेंज को वहाँ पे चालू किया जाए, यूआरएल को चालू किया जाए, और हमको थोड़ा सा टाइम लगेगा इन सारी एक्टिविटीज़ को लागू करने में, इन सिस्टम को बनाने में, ये प्रोसीजर को कंप्लाई करने में थोड़ा सा हमको टाइम लगेगा। और उसी के आधार मानते हुए उन्होंने ये टाइम मांगा था अपनी तरफ से, थोड़ा सा एक इंटरिम पीरियड मांगा था। इन रिस्पांस में इंडियन अथॉरिटीज़ ने रिजेक्ट कर दिया इस रिक्वेस्ट को और उन्होंने क्या कहा, compliance with the PMLA is paramount, they have been explicitly told that any discussion on resumption of their service in India is only after the government is satisfied with their response on the notice sent by FIU. उन्होंने कहा कि जो PMLA का कंप्लायंस है वो सबसे प्रमुख है और उनका कोई भी रिजम्पशन तभी होगा जब तक वो गवर्नमेंट उनके इस किसी रिस्पॉन्स से सेटिस्फाई नहीं हो जाती जो उनको नोटिस सेंड की गई है उसके अगेंस्ट। और जल्द हाल ही में भारत सरकार ने नौ बड़े बड़े क्रिप्टो प्लेटफॉर्म को आपने देख सकते हैं यहाँ पे दिया हुआ है कि उन्होंने ब्लॉक भी कर दिया था, जैसे उसमें BINANCE था, KuCoin, Huobi, Gate dot I O, Bittrex, Bitstamp, M X Global and Bitfinex. नौ बड़े बड़े क्रिप्टो प्लेटफॉर्म के यूआरएल्स को ब्लॉक कर दिया था और उनको इंडिया के प्ले स्टोर और एप्पल स्टोर से रिमूव करा दिया था। Notably, the government's step was warranted because these platforms failed to respond to show cause notice from the FIU. और सिंपल सी चीज़ें, ये बंद होना लाजमी था क्योंकि भारत सरकार ने जो नोटिस जारी किया था इनको शो कॉज नोटिस, उसका रिस्पॉन्ड ये लोग कोई नहीं कर पाए थे, इसके लिए इनको हटाया गया। और गवर्नमेंट देखिए यहाँ पे दिया the government is collaborating with the banks to devise measure against traders who utilize virtual private network. कुछ लोग वीपीएन यूज कर रहे हैं, उसको भी बैन करने की तैयारी जो है गवर्नमेंट कर रही है। तो ये BINANCE और भारत सरकार के बीच में जो भी बातचीत थी उसके बारे में अपडेट थी। उसके अलावा दोस्तों अपडेट है कार्डानो प्राइस प्रेडिक्शन। कार्डानो का प्राइस जो है 500% अप जा सकता है इस बुल रन में as per expert prediction. Experts का कहना है कि कार्डानो का जो प्राइस है एटीएच को टच करेगा और 500% की टोटल ग्रोथ शो करने वाला है आने वाले बुल रन में, और इसका प्राइस जो रहेगा lump sum seven to eight ten dollar के अराउंड जाएगा आने वाले हाल्विंग के बाद, बिटकॉइन हाल्विंग के बाद बुल रन सीजन जब चालू होगा उसमें। उसके अलावा एक अपडेट है कि टेराफॉर्म लैब के जो को फाउंडर हैं डू ओन, उनको मोंटेनिग्रो में ही रहने का आदेश दिया गया है अमेरिका वहाँ के कोर्ट के द्वारा, क्योंकि इनके खिलाफ जो फैसला आना था उसका वर्डिक्ट जो है वो रिजर्व कर लिया गया है वहाँ पे। Transform Terraform Labs co founder Do Kwon has extradition verdict reserved again. उनके अगेंस्ट में जो फैसला आना है कोर्ट से वो रिजर्व कर लिया गया है और उनको मोंटेनिग्रो को में ही रहने की आदेश जारी की गई है, वो उसको छोड़ नहीं सकते हैं। अब इनके ऊपर केस क्या चल रहा है दोस्तों कि इन्होंने जो टेरा लूना जो इन, इसके फाउंडर यही हैं, टेरा लूना जो क्रैश हो गया था दो साल पहले और उसमें काफ़ी सारे इन्वेस्टर लोग का लॉस हुआ था और वो इन्हीं के मिस्टेक से इन्होंने इस सप्लाई को इंक्रीज कर दिया था बहुत बड़े पैमाने पर, जिसके वजह से उसके प्राइस में एक सडन डंप दिखा और वो प्राइस जो है इतना ज़्यादा नीचे चला गया कि काफ़ी सारे इन्वेस्टर लोग ने इसके वजह से अपनी ज़िंदगी में काफ़ी सारे गलत कदम उठाए उन लोगों ने, वो सब सारी चीज़ें हुई। उसके बाद इनके ऊपर केस हुआ इसके रिगार्डिंग और वही केस जो है यूएस कोर्ट और साउथ कोरिया दोनों जगह पे वहाँ पे चल रहा है इनके अगेंस्ट में। उसके अलावा यूएस ने में एक बड़ी अपडेट है, यूएस ने एआई जनरेटेड वॉइस को यूज करने के लिए बैन कर दिया है। आपकी रोबो कॉल में एआई जनरेटेड वॉइस यूज नहीं कर सकते हैं। क्योंकि ऐसा हुआ क्यों? क्योंकि अमेरिका के जो प्रेसिडेंट है जो बिडेन, उनका किसी ने एक डीप फेक वीडियो बनाया और उसमें उसने एआई जनरेटेड वॉइस का इस्तेमाल किया, जिससे उनकी इमेज को और वहाँ पे काफ़ी सारी एक्टिविटीज़ इलेक्शन रिलेटेड भी आ रही हैं, तो इसके ऊपर काफ़ी असर पड़ा। तो जो बिडेन गवर्नमेंट ने इसको लेकर एक स्ट्रिक्ट एक्शन लिया है कि यूएस में एआई जनरेटेड वॉइस का रोबो कॉल्स में इस्तेमाल पूरी तरह से बैन हो जाएगा और ऐसा करने वाले के लिए कानून में प्रावधान डाला जाएगा, उसको सजा होगी। और एक मेजर अपडेट है कि मेजर क्रिप्टो एक्सचेंज जो है क्रैकेन, उसको नीदरलैंड की गवर्नमेंट से अप्रूवल मिल गया है। जैसे कि भारत सरकार अप्रूवल ले चाहती है कि लोग अप्रूवल लेके हमारे यहाँ से हमारे गाइडलाइन के हिसाब से रन करें, वैसे ही क्रैकेन ने नीदरलैंड की गवर्नमेंट के साथ वहाँ पे रन करने के लिए अप्रूवल ले लिया है और उनको वहाँ से अप्रूवल मिल गया है। यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं दिस मूव, यहाँ पे दिया Kraken a crypto currency exchange has announce that it obtain a virtual digital assets provider registration from the Dutch central bank in the Netherland. Dutch central bank जो है उसने उसको रजिस्ट्रेशन का सर्टिफिकेट दे दिया है कल, अब वो ऑफिशियली रजिस्टर्ड है नीदरलैंड में। अब वो स्मूथली अपने जो है बिजनेस को वहाँ पे अपने प्लेटफॉर्म को रन कर पाएंगे। तो दोस्तों ये काफ़ी सारी इन्फॉर्मेशन थी क्रिप्टो के रिलेटेड, क्रिप्टो मार्केट में क्या हुआ पिछले 24 आवर्स में, उसके अलावा ऐसी कौन सी बड़ी न्यूज़ थी जिसके ऊपर आप लोगों की नज़र रहनी चाहिए। मैंने अपनी तरफ से एक छोटी सी कोशिश की वो सारी इन्फॉर्मेशन आप लोगों तक पहुंच जाए। और अभी फ़िलहाल के लिए दोस्तों वीडियो में इतना ही। वीडियो को आप लोग लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर करें ताकि ये डेली बेसिस की जो इन्फॉर्मेशन मैं प्रोवाइड करता हूँ आप सभी लोगों तक पहुँच पाए। धन्यवाद, जय हिंद।